हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज हम general knowledge में chapter three shapes and size. Shapes means आकार एंड साइज मीन्स आकार और कद के बारे में सीखेंगे। सो let's start. तो बच्चों ए नंबर में things have different shapes means कि चीज़ें अलग अलग शेप्स में होती है। Observe the shapes of the figures given below. Learn the names by which the shapes are known. तो बच्चों आपको ये शेप्स के फिगर को नीचे दिए गए शेप्स के फिगर को ऑब्जर्व करना है, मीन्स उसे देखना है। फिर आपको उनके नेम्स लर्न करने हैं कि ये शेप्स कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट शेप है circle, C I R C L E circle. Second shape है triangle, T R I A N G L E triangle. Third shape है square, S Q U A R E square. Next बच्चों, कलर द फॉलोइंग फिगर्स। तो चलो अब हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। तो बच्चों आपको यहाँ पर नीचे दिए गए फिगर्स में कलर्स करने हैं। तो बच्चों आपको यहाँ पर सर्कल में कौन सा कलर करना है? रेड कलर। ट्रायंगल में ब्लू कलर और स्क्वायर में आपको येलो कलर करना है। तो बच्चों इसी तरह आपको ये पिक्चर में सारे पिक्चर्स में सर्कल में रेड कलर करना है, ट्रायंगल में ब्लू कलर करना है और स्क्वायर में येलो कलर करना है। नेक्स्ट बच्चों बी नंबर में थिंग्स मे बी बिग और स्मॉल इन साइज। तो बच्चों चीज़ें बड़ी या छोटी साइज में हो सकती है। यहाँ पर पिक्चर में एक ईगल का पिक्चर है, जो ईगल बिग है मीन्स बड़ा है, और यहाँ पर एक स्पैरो का पिक्चर है, यहाँ पर ये स्पैरो स्मॉल है। तो आप यहाँ पर डिफरेंस देख सकते हो, ये बिग है और ये स्मॉल है। नेक्स्ट यहाँ पिक्चर में ए ट्री ए बिग है और यहाँ पर ये प्लांट स्मॉल है मीन्स छोटा है। तो आप यहाँ पर ट्री बिग और प्लांट स्मॉल देख सकते हो। नेक्स्ट पिक्चर में यहाँ पर ये बंगलो कैसा है? बिग मीन्स बड़ा है, और यहाँ पर ये हट कैसा है? स्मॉल मीन्स छोटा है।
Next C, things may be thick और थिन। तो बच्चों थिंग्स मीन्स कुछ चीज़, थिक मीन्स मोटी और पतली भी हो सकती है। तो यहाँ पर है शुगर केन। तो बच्चों शुगर केन कैसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको? थिक, थिक मीन्स मोटा। और यहाँ पर ये साइड है मैचस्टिक। तो बच्चों यहाँ पर ये मैचस्टिक कैसी है? थिन मीन्स पतली है। तो यहाँ पर थिक एंड थिन यहाँ पर ये साइज दी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर है बनाना। तो बच्चों यहाँ पर बनाना कैसा है? थिक, थिक मीन्स मोटा है। और यहाँ पर ये स्ट्रॉ है। तो बच्चों यहाँ पर ये स्ट्रॉ कैसी है? थिन मीन्स पतली है। नेक्स्ट बच्चों एक्सरसाइज क्वेश्चन वन में क्या है? In the following pairs tick right the smaller one. तो बच्चों यहाँ पर नीचे दिए गए पेयर में आपको जो छोटा है, सबसे छोटा है, उनमें आपको राइट करना है। तो बच्चों आपको यहाँ पर टू एनिमल्स दिए गए हैं, शीप एंड लायन। तो बच्चों ये दोनों में सबसे छोटा कौन सा है? स्मॉलर शीप। तो आपको यहाँ पर राइट करना है। तो बच्चों नेक्स्ट पिक्चर में यहाँ पर है पिकॉक एंड पैरोट। तो बच्चों यहाँ पर ये दोनों बर्ड में सबसे स्मॉलर कौन है? पैरोट। तो आपको यहाँ पर राइट करना है। नेक्स्ट थर्ड नंबर में यहाँ पर है कार एंड ट्रक। तो बच्चों ये दोनों में सबसे स्मॉलर कार है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है। नेक्स्ट फोर नंबर में यहाँ पर है रिस्ट वॉच एंड क्लॉक। तो बच्चों यहाँ पर ये दोनों वॉच में रिस्ट वॉच स्मॉल है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है। Next question two, in the following pairs tick right the thicker one. तो बच्चों यहाँ पर नीचे दिए गए पेयर में आपको जो थिकर वन मीन्स जो मोटी है उन पर राइट करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर में है पेन ओ एंड पिन। तो बच्चों यहाँ पर पेन एंड पिन, तो आप यहाँ पर दोनों पिक्चर में डिफरेंस देख सकते हो। यहाँ पर ये पेन थिकर है मीन्स मोटी है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है। सेकंड नंबर में यहाँ पर है पेंसिल एंड बैम्बू। तो बच्चों यहाँ पर ये बैम्बू थिकर है जो मोटा है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है।
और बच्चों थर्ड नंबर में यहाँ पर है एलिफेंट्स लेग्स एंड यहाँ पर है डियर्स लेग। तो बच्चों आपको ये दोनों लेग्स में एलिफेंट्स लेग थिकर दिख रहा है, मीन्स मोटा दिख रहा है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है। नेक्स्ट फोर नंबर में यहाँ पर है थंब एंड फिंगर। तो बच्चों यहाँ पर दोनों फिंगर्स है, यहाँ पर ये थंब थिकर है मीन्स मोटा है, तो आपको यहाँ पर राइट करना है। तो बच्चों हमने यहाँ पर थिन एंड थिकर के बारे में सीखा और यहाँ पर हमने शेप्स एंड साइज़ के बारे में सीखा। तो हमारा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। So bye bye, thank you.